Qutub Mail के सभी दर्शकों को उषा गुप्ता की ओर से Deepawali की ढेर सारी बधाइयाँ और शुभकामनाएँ। इस बार की Deepawali ग्रीन पटाखों के संग ही मनाएँ। आइए लाल बिहारी लाल जी के लेख से इसे और अच्छी तरह से समझें और जानें। भगवान रामचंद्र कई दुर्दांत राक्षसों का वध करके वनवास से अयोध्या वापस आए तो इसी खुशियों को मनाने के लिए पूरी अयोध्या को दीपों से सजाया गया था, जो कालांतर में Deepawali का रूप ले लिया। पर धीरे धीरे खुशियाँ मनाने का तरीका बदल गया और आज हर मौसम या हर खुशी में पटाखों को शुमार कर लिया गया है। बढ़ती हुई आबादी और घटते हुए वन ने पर्यावरण पर काफ़ी दबाव बढ़ा दिया है। ऐसे में इस मौसम में अन्य मौसम की तुलना में हवाएँ काफ़ी प्रदूषित होती हैं। ऊपर से पटाखों का शोर और धुआँ जीवों के लिए काफ़ी हानिकारक साबित हो रहा है। इसी को ध्यान में रखकर कई पर्यावरण संस्थाओं के सुझाव पर सुप्रीम कोर्ट ने 7 अक्टूबर 2017 को देश में Deepawali पर ग्रीन पटाखों को जलाने की इजाज़त दी थी, यानी साधारण पटाखों पर बैन लगा दिया गया। साथ ही साथ जलाने के समय सीमा भी रात्रि में 8 बजे से 10 बजे तक निर्धारित कर दी और यही प्रावधान वर्ष 2018-2019 में भी लागू रहा। वर्ष 2020 में कोरोना के कारण कुछ मौसम और परिस्थितियाँ अनुकूल नहीं थी, परंतु पर्यावरण में काफ़ी सुधार हुआ। वर्ष 2021 में धीरे धीरे सभी क्रियाकलाप पटरी पर लौट आए। वर्ष 2021 में Deepawali पर सुप्रीम कोर्ट ने ग्रीन पटाखे ही जलाने की इजाज़त दी है और अधिकारियों पर जिम्मेदारी भी तय कर दी है। वर्ष 2022 में संस्कृति की दुहाई देकर माननीय सांसद मनोज तिवारी छूट के लिए सुप्रीम कोर्ट गए थे, पर छूट नहीं मिली। माननीय जज एम आर शाह की बेंच ने फटकार लगाते हुए कहा कि आप भी दिल्ली और एनसीआर में रहकर इस तरह की बात कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि दिल्ली एनसीआर में दिवाली पर पटाखों पर बैन रहेगी।
2 जनवरी 2023 तक वही देश के अन्य हिस्सों में पहले की तरह जारी रहेगा, अर्थात ग्रीन पटाखे जलाने की इजाज़त रहेगी। यह एक सकारात्मक पहल है, पर यह तभी संभव है जब जनता जागरूक हो और सरकार का हाथ बटाए, वरना पटाखों की इस जलन से कई जीव संकट में आ जाएंगे। सितंबर माह 2023 में भी सुप्रीम कोर्ट ने एक याचिका के संबंध में याचिका खारिज करते हुए पूर्व की भांति प्रतिबंध जारी रखने को कहा और बोरियम युक्त पटाखों पर बैन लगा दिया। दिल्ली एनसीआर में सभी पटाखों पर बैन रहेगा, जबकि देश के शेष हिस्सों में ग्रीन पटाखे ही जलाए जा सकेंगे। बात करते हैं ग्रीन पटाखों की, तो दुनिया में चीन के बाद भारत दूसरे पायदान पर निर्माता के रूप में जाना जाता है। पटाखों के घटक में से अल्युमिनियम, बेरियम, पोटेशियम नाइट्रेट तथा कार्बन की मात्रा कम या बिल्कुल नगण्य कर दी जाती है, तो यही पटाखे ग्रीन पटाखे कहलाते हैं। इन पटाखों से वातावरण में 30 से 40 प्रतिशत तक गैसें कम उत्यर्जित होती है, जिससे वातावरण में 30 से 40 प्रतिशत प्रदूषण कम फैलता है। इन पटाखों का निर्माण राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी संस्थान, पेट्रोलियम एवं विस्फोटक सुरक्षा संस्थान के सहयोग से सी एस I R ने बनाया है। इन्हीं के फार्मूलों का उपयोग अन्य पटाखा उत्पादक कंपनियां भी करती है, जिन पर इको या ग्रीन पटाखे का लोगो लगा होता है। साधारण पटाखों से निकलने वाली गैसों में सल्फर डाइऑक्साइड, जिससे गले एवं छाती में संक्रमण, श्वसन में परेशानी, कार्बन मोनोऑक्साइड, खांसी, त्वचा में परेशानी, उच्च रक्तचाप, मानसिक एवं हृदय की बीमारियां उत्पन्न होती है। पोटेशियम नाइट्रेट जो कैंसर का मुख्य वजह है, हाइड्रोजन सल्फाइड जो छाती में दिक्कत, ब्रोमिएट ऑक्साइड आंखों की त्वचा तथा गंध सूंघने की क्षमता को नष्ट कर देता है। इसके साथ ही उच्च शोर से मानव के कान के पर्दे भी फट सकते हैं। पटाखों के जलाने से बच्चे, मानव, वृद्ध के साथ साथ पर्यावरण के अन्य जीव जंतुओं पर भी इसका असर पड़ता है, जिससे जीवों पर संकट उत्पन्न हो गया है। अतः सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला सराहनीय है। अब हम मानवों को भी आगे आना होगा। कोर्ट के इस कदम से हमें भी अपना कदम मिलाना होगा, तभी इस संकट से निजात मिल सकती है, वरना जीवों का जीना दुश्वार हो जाएगा और मानव खुशियों की आड़ में अपना गला खुद घोट लेगा।
तो आइए ग्रीन पटाखों के संग ही अपनी दिवाली मनाएं और खुशियों की बौछारें करें। लाल बिहारी लाल जी के लेख के साथ इंदौर से मैं उषा गुप्ता।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.